नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग जो है RRB NTPC CBT-1 का जो एग्जाम आपके हुए थे 7 जनवरी 2021 के, तो इसका हम लोग रिव्यू देखेंगे और साथ में जनरल अवेयरनेस के जो भी आपके क्वेश्चन पूछे गए थे टॉपिक वाइज, तो वो हम लोग जो है इसमें एनालाइज करेंगे। और देखिए जो भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ है जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड आपके इस एग्जाम के लिए, जैसे कि आपका करंट अफेयर का और STATIC GK का और साथ में जनरल अवेयरनेस का और कंप्यूटर environment का, जो कि आपके ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, जो कि इनसे क्वेश्चन आपके मैक्सिमम पूछे जा रहे हैं। तो इनका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो वहाँ जाकर आप लोग उसे बाई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का क्लास। तो देखिए सबसे पहले हम लोग देखेंगे यहाँ पे कंप्यूटर के क्वेश्चन जो कि आज आपसे पूछे गए थे। तो क्वेश्चन देखिए, एक फुल फॉर्म तो आपका पूछा ही जा रहा है लगभग हर SHIFT में, आपके यहाँ पे लगभग दो क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा रहे हैं फुल फॉर्म के। तो आज पूछा गया था आपका एनईएफटी का फुल फॉर्म। तो देखिए इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर, जो कि ये पैसे भेजने के लिए एक तरीका आपका होता है इलेक्ट्रॉनिक माध्यम की तरफ से। फिर इसके बाद देखिए एक और आपका क्वेश्चन पूछा गया था इसमें कि which is not a part of computer. तो कंप्यूटर का कौन सा एक पार्ट नहीं है। तो देखिए ऑप्शन में आपके दिए होंगे उसमें, जैसे आपका मेमोरी हो गया, सीपीयू हो गया, प्रिंटर हो गया। तो इसमें आपका पेपर भी एक ऑप्शन था, तो पेपर आपका राइट आंसर होगा। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि which protocol is use to control computer from the remote area, यानी कि रिमोट एरिया से कंप्यूटर को कंट्रोल करने के लिए कौन सा प्रोटोकॉल यूज किए जाते हैं। तो इसका देखिए आंसर आपका होगा रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल, यानी कि आरडीपी। तो आप लोग फुल फॉर्म भी याद रखना, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, रिमोट डेस्कटॉप प्रोटोकॉल, जो कि इसका फुल फॉर्म आपका है। तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल आपके हैं कंप्यूटर से रिलेटेड आपके, वो चाहे आपका ओएसआई मॉडल से रिलेटेड आपके, वो चाहे जितने भी लेयर्स के प्रोटोकॉल होते हैं, तो सभी का यूज और साथ में उनका क्या, जैसे उनके यूजेस है और साथ में उनका फुल फॉर्म क्या है, कौन से लेयर पे वो प्रोटोकॉल काम करता है, तो ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो सभी का जो है आप लोग देख सकते हैं पीडीएफ में पूरा हमने डिटेल में इसके रिगार्डिंग बताया हुआ है और साथ में इसका वीडियो भी हमने बताया हुआ है। तो आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक इसका मिल जाएगा, तो आप लोग जो है उसे जरूर पढ़ के जाना, क्योंकि ये जो है आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपसे इसमें पूछा गया था फुल फॉर्म ऑफ एटीएम। तो एटीएम जो है इसका फुल फॉर्म पूछा गया था, तो इसका देखिए होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। अब आइए हम यहाँ पे देखते हैं STATIC GK के, जो कि आपका ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रह रहा है या RRB NTPC exam का जो आपके चल रहे हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले आपका जैसे हेडक्वार्टर, तो ये तो सबसे हाईलाइटेड टॉपिक है और इनफैक्ट रिपीटेड क्वेश्चन ये आपसे बार बार हर SHIFT में पूछे जा रहे हैं। जैसे यहाँ पे आपका हेडक्वार्टर पूछा गया था यूनिसेफ का, तो इसका देखिए हेडक्वार्टर है यूनिसेफ का न्यूयॉर्क में। तो ये देखिए हेडक्वार्टर जो आपका है, तो आप लोग सारे याद कर लेना। हमने ये सारे इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर और जो भी रिसर्च इंस्टीट्यूट है, तो हमने इसका लिस्ट आपको प्रोवाइड किया हुआ है STATIC GK वाला पीडीएफ में। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, एक नेशनल पार्क सबका पूछा गया था कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो आपका है, तो कौन सा स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी में है, तो ये देखिए असम में है। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि how many non permanent member countries are there in the Security Council of United Nation. तो देखिए टोटल 10 इसके नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं और 5 परमानेंट मेंबर होते हैं। तो इनफैक्ट क्वेश्चन जो आपका है ना यूनाइटेड नेशन से, तो ये आपका सबसे हाईलाइटेड टॉपिक रह रहा है। इसी में से घुमा फिरा के वो लगभग हर SHIFT में क्वेश्चन वो पूछे ही जा रहे हैं। तो आपको जो है इस पर खासकर आपको पढ़ के जाना होंगे जितने भी वर्ल्ड के जितने भी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका पूछा गया था डांस फॉर्म से, कुचिपुड़ी डांस फॉर्म जो आपका ये कौन सा स्टेट का है, तो ये देखिए आंध्र प्रदेश का है। फिर अगला देखिए आपका दिया हुआ वर्ल्ड बुक डे, तो एक इंपॉर्टेंट आपका ये भी रह रहा है, यानी कि जो इंपॉर्टेंट डेज हैं आपके और जो थीम्स उसके इससे भी आपके आ रहे हैं, जैसे कि वर्ल्ड बुक डे जो है तो ये कब होता है, तो ये होता है तेईस अप्रैल को आपका। फिर उसी तरीके से एक और क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि कि पीएम आवास योजना जो है तो इसका अर्लियर नेम यानी कि पहले इसका नाम क्या था, तो इसका देखिए पहले जो नेम था इसका इंदिरा आवास योजना। फिर उसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका एक पूछा गया था कि father of Indian space programme के लिए, तो देखिए यहाँ पे आपका स्पेस प्रोग्राम का जैसे पूछा गया था तो ये है विक्रम साराभाई। फिर उसके बाद आपका पूछा गया था डब्ल्यू सी सी बी का फुल फॉर्म, तो इसका देखिए फुल फॉर्म होता है wild life crime control bureau. फिर उसके बाद एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि father of India three stage nuclear power programme, तो इंडिया के जैसे three stage nuclear power programme के फादर कौन है इसके, तो वो है होमी जहांगीर भाभा। तो इसके बाद आपका देखिए दो क्वेश्चन आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी से भी आपके रह रहे हैं यहाँ पे, तो मोस्टली आपके जो है वो ज़्यादा डेप्थ में नहीं पूछे जा रहे हैं, आप लोग थोड़ा सा बेसिक भी स्टडी किए रहेंगे तो आप लोग आराम से क्वेश्चन कर सकते हैं। और इनफैक्ट जो भी STATIC GK आपके पूछे जा रहे हैं तो ये सारे जो भी टॉपिक्स हमने ऑलरेडी पीडीएफ में आपको दिया हुआ है तो उन्हीं में से लगभग आपके आ रहे हैं, तो आप लोग उसको अच्छे से पढ़ के जाना जिन लोगों ने भी पीडीएफ को लिया हुआ है। फिर उसके बाद देखिए टॉपिक की यदि हम बात करते हैं जो आपसे आज पूछे गए थे, जिसमें कि आपका हेडक्वार्टर और रिसर्च इंस्टीट्यूट है तो आपका इंपॉर्टेंट है ही। इसके अलावा जितने भी वर्ल्ड के इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन आपके, जैसे यूनाइटेड नेशन है जो कि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका है, और इसके अलावा और भी जो ब्रिक्स हो गया, सार्क हो गया, तो इनसे रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और वहीं पे इंपॉर्टेंट डेज और थीम्स आती है तो आपका हाईलाइटेड टॉपिक रह ही रहा है। नेशनल पार्क से भी आपका आ रहा है, बुक्स एंड ऑथर से भी आ रहा है, और डांस फॉर्म से भी आपका हो गया, और साइंस एंड टेक्नोलॉजी से आपके हो गए, और साथ में फुल फॉर्म भी आप लोग याद कर सकते हैं। तो ये जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक रह रहा है आपका। और वही देखिए हिस्ट्री की बात करते हैं तो इनसे भी देखिए क्वेश्चन आपके काफ़ी अच्छे खासे पूछे जा रहे हैं आपके। तो क्वेश्चन देखिए आज जो पूछा गया था आपका तो वो मॉडर्न हिस्ट्री से आपके ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि when did the non cooperation movement start, non cooperation movement जो है कब स्टार्ट हुआ था, तो ये देखिए 1920 में स्टार्ट हुआ था non cooperation movement by Mahatma Gandhi ji. इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका पूछा गया था यहाँ पे कि where is Tansen Maqbara located, यानी तानसेन का मकबरा जो है कहाँ पे लोकेटेड है, तो ये देखिए ग्वालियर के मध्य प्रदेश में है। फिर उसके बाद देखिए अगला आपका यहाँ पे है first nuclear bomb tested in India, यानी कि पहला न्यूक्लियर बम जो है वो कब टेस्ट किया गया था इंडिया में, तो देखिए टेस्ट किया गया था 18 मई 1974 को, और इसका जो कोड नेम दिया गया था तो वो था स्माइलिंग बुद्धा, तो ये भी आप लोग याद रखना है इसको। फिर इसके बाद अगला देखिए क्वेश्चन आपका है कि when was the Gandhi Irwin pact sign, तो गांधी और इरविन के बीच में जो एक पैक्ट साइन हुआ था तो ये कब हुई थी, तो ये आपका देखिए हुआ था 5 मार्च 1931 को। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपका ये क्वेश्चन रिपीट कर गया है, खिलाफत मूवमेंट जो है आपका ये कब किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था ये, तो देखिए स्टार्ट किया गया था मौलाना शौकत अली और मौलाना मोहम्मद अली के द्वारा।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपका दिया पूछा गया था इसमें कि where did the non cooperation movement ended, यानी कि कौन से प्लेस पे जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट है तो वो एंड हो गया था। तो ये देखिए हुआ था चौरी चौरा में। तो यहाँ पे एक जैसे इंसिडेंट हो गई थी, यहाँ पे लोगों ने पुलिस स्टेशन को, जैसे पुलिस स्टेशन में आग लगा दी थी, जिसमें कि बहुत सारे पुलिस पर्सन का डेथ हुआ था। तो इसी के चलते गांधी जी इससे दुखी हो गए और इन्होंने जो है नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया था। फिर अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि first Muslim president of Indian National Congress, तो पहले मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के? तो इसका देखिए आंसर आपका हो जाएगा बदरुद्दीन तैयब जी, जो कि 1887 के सेशन में ये प्रेसिडेंट बने थे। तो देखिए जितने भी इंपॉर्टेंट कांग्रेस के इंडियन नेशनल कांग्रेस के जो सेशन हुए थे और इसके कौन प्रेसिडेंट थे और वो कौन से ईयर में हुआ था और उसके रिमार्केबल हिस्ट्री क्या, सिग्निफिकेंस क्या है इनसे रिलेटेड, तो ये सारा चीज़ जो है हमने आज वाले वीडियो में आपको प्रोवाइड किया हुआ है। तो आप लोग उसको जरूर देखना, वो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे आपके जो क्वेश्चन हर सीट में एक क्वेश्चन आपके पूछा ही जा रहा है और आपको जो है ये STATIC GK वाले में भी आपको मिल जाएंगे, तो आप लोग इसको जरूर पढ़ के जाना। इससे आपके एक क्वेश्चन हर शिफ्ट में मिल रहा है आपके। और वहीं पे देखिए अगला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका सब्जेक्ट आपका है वो है करंट अफेयर का। तो करंट अफेयर से जो क्वेश्चन आपके पूछे गए थे तो वो भी आपके आज अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए थे इसमें। तो देखिए क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि 2023 का AFC Asian football cup जो है तो ये कहाँ पे हेल्ड होने वाला है, तो ये देखिए चाइना में आपका ये होने वाला है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि which country has won the maximum medal in the South Asian Game in 2019। तो 2019 में जो साउथ एशियन गेम जो हुआ था तो उसमें कौन से कंट्री ने मैक्सिमम मेडल जीता था, तो इसका देखिए आंसर आपका इंडिया हो जाएगा। इंडिया ने टॉप किया था इसमें, टोटल 312 मेडल्स इंडिया ने जीता था, जिसमें कि 174 गोल्ड मेडल था, 93 सिल्वर मेडल और 45 ब्रॉन्ज मेडल। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपको पूछा गया है यहाँ पे कि 2018 का जो आसियान गेम्स है तो ये कहाँ पे हुआ था, तो ये देखिए ये जो हुआ था आपका इंडोनेशिया में हुआ था, जकार्ता और पालमबर्ग में। तो ये जो क्वेश्चन आपका है तो ये गेम्स एंड स्पोर्ट्स आपके रिलेटेड है। तो जितने भी स्पोर्ट्स वेन्यू आपके हैं कि कौन से गेम कहाँ पे होने वाले, ऑलरेडी कहाँ पे हो चुके हैं, तो इसका लिस्ट हमने करंट अफेयर वाले पीडीएफ में बहुत ही अच्छे से बनाया हुआ है। आप लोग यदि उसको पढ़ लेते हैं ना तो फिर आपका उससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। आप लोग देख लीजिएगा, उसमें हमने सारे चीज़ इंक्लूड किए हुए हैं करंट अफेयर वाले पीडीएफ में। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि प्रेजेंट सीएम कौन है बिहार के, तो बिहार के प्रेजेंट सीएम है नीतीश कुमार। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि आरोग्य सेतु ऐप जो है तो ये लॉन्च किसके द्वारा किया गया था, तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये किया गया था कोविड नाइन्टीन के बाद। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि रामनाथ कोविंद जो है तो ये कौन से नंबर के प्रेसिडेंट है इंडिया के जो भी बने थे ये, तो ये देखिए फोर्टीन्थ नंबर के ये प्रेसिडेंट थे। तो कभी कभार आपका इस तरीके से भी क्वेश्चन आपका पूछ लिया जाता है यहाँ पे। तो हमने देखिए इस करंट अफेयर वाले पीडीएफ में ये सारा चीज़ लिख के भी दे दिया कि कौन से कितने नंबर के कौन प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर है, तो ये सारा चीज़ आप लोग देख सकते हैं उसमें। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपसे एक ब्रांड एम्बेसडर क्वेश्चन पूछा गया था कि पूमा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो इसका देखिए अभी करीना कपूर है।
तो जितने भी देखिए ब्रांड एम्बेसडर की लिस्ट है तो ये सारा आपको करंट अफेयर वाले पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग जो है उसे याद कर लेना सभी को। इससे भी आपका क्वेश्चन आ रहा है हर शिफ्ट में लगभग, मतलब आपका ब्रांड एम्बेसडर से भी क्वेश्चन आपके पूछे ही जा रहे हैं। क्वेश्चन आपका देखिए अगला पूछा गया था कि वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस जो है, यानी कि जो विश्व हिंदी सम्मेलन 2018 का, ये कहाँ पे हुआ था, कौन से प्लेस पे हुआ था? तो ये देखिए हुआ था मॉरिशस में। फिर अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था आपसे who is the present governor of Jharkhand. तो झारखंड के प्रेजेंट गवर्नर कौन है? तो यह है द्रौपदी मुर्मू। तो देखिए सीएम और जो आपका सीएम का, चीफ मिनिस्टर का और गवर्नर का, तो ये आपका क्वेश्चन आप फिर से रिपीट कर रहे हैं। तो ये चीज़ आप लोग अच्छे से करके जाना, जितने भी गवर्नर और सीएम है हर स्टेट के, तो ये चीज़ आपको करंट अफेयर पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। फिर अगला देखिए क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि जीडीपी के अकॉर्डिंग इंडिया का रैंक क्या था 2019 में। तो देखिए जो इंडिया है, मतलब हम लोग जो है तो ये पाँचवें नंबर पे आते हैं जीडीपी के टर्म्स में। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपको पूछा गया था कि नंबर ऑफ स्टेट और यूनियन टेरिटरी इंडिया में कितने हैं एज ऑफ अक्टूबर 2020। तो आपका देखिए इसमें अक्टूबर 2020 तक का भी जो है डेटा इन्होंने, मतलब जिन्होंने करंट अफेयर तक का इंक्लूड किया हुआ है सब। तो एज ऑफ अक्टूबर 2020 के यदि हम बात करते हैं तो टोटल अभी 28 स्टेट है और 8 यूनियन टेरिटरी है। फिर इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका पूछा गया था यहाँ पे कि how many peaks have been open for the trekking the Himalaya in 2019। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल आपका पूछा गया था यहाँ पे, यानी कि कितने पीक जो है ओपन किए गए थे हिमालय पे ट्रैकिंग करने के लिए 2019 में। तो टोटल देखिए 137 किए गए थे। फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं यहाँ पे ज्योग्राफी से जो क्वेश्चन आपके पूछे गए थे। तो क्वेश्चन इसमें देखिए आपका रिपीटेड टाइप का ही क्वेश्चन था कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो रोड है आपका, तो इसके रिगार्डिंग डिटेल्स के बारे में पूछा गया था कि क्या है। तो देखिए जो ये गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रोड प्रोजेक्ट जो आपका है, तो ये चार जो मेजर सिटी है इंडिया में, तो उनको कनेक्ट करने के लिए जो है ये प्रोजेक्ट चालू किया गया था by our PM Atal Bihari Vajpayee ji के द्वारा। तो मेनली देखिए जो मेजर जो सिटी है इसमें, जो कि वो आपका दिल्ली हो गया, मुंबई हो गया, चेन्नई और कोलकाता हो गया, तो इनको कनेक्ट करने के लिए ये प्रोजेक्ट था। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपका इसमें कि largest state of India in terms of population, तो पॉपुलेशन के हिसाब से सबसे लार्जेस्ट स्टेट कौन सा इंडिया का, तो वह है उत्तर प्रदेश। यहाँ की जनसंख्या जो है एज ऑफ 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग तो 19 करोड़ की लगभग है, बट अभी करंट की बात कर देती है 21 करोड़ से भी ज़्यादा है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपको पूछा गया था कि which is the busiest sea route, यानी कि सबसे बिजिएस्ट सी रूट कौन सा है। तो देखिए इसका आंसर आपका होगा North Atlantic Ocean. North Atlantic Ocean जो है ये सबसे बिजिएस्ट सी रूट है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपको पूछा गया था कि which country started the Belt and Road Initiative for which the India has objected. तो कौन से कंट्री ने Belt and Road Initiative start किया था जिसका इंडिया ने ऑब्जेक्ट किया था। तो इसका देखिए आंसर आपका हो जाएगा चाइना। चाइना ने जो है Belt and Road Initiative start किया था, जो कि मोस्टली पार्ट जो इसका पीओके से होते हुए जा रहा था। अब आइए वहीं पे हम लोग general science के क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो देखिए क्वेश्चन जो आपको पूछे गए थे, तो इसमें आपका क्वेश्चन पूछा था कि ओरिजिन ऑफ स्पाइसेस जो है तो ये किसके द्वारा लिखा गया, तो ये लिखा गया चार्ल्स डार्विन के द्वारा। तो ये चीज़ biology में आपको पूरा मिल जाएगा, हमने उसमें पूरा डिटेल में आपको बताया जितने भी इंपॉर्टेंट जो भी बुक्स लिखे गए हैं, जो बायोलॉजिस्ट, जो फेमस बायोलॉजिस्ट है उनके द्वारा, या फिर और भी जो रिलेटेड आपके हैं साइंस से रिलेटेड।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए, फुल फॉर्म पूछा गया था आपसे डब्ल्यूबीसी का, तो इसका देखिए फुल फॉर्म होता है व्हाइट ब्लड सेल्स होती है, या फिर व्हाइट ब्लड कॉर्पसल्स भी आपको मिलता है इसका देखने को कहीं पे। फिर उसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि what is the atomic number of chlorine, तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर पूछा गया था। तो देखिए क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है सेवनटीन और सिंबल होता है इसका सी एल। फिर अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि, कि what create problem in respiratory system, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में कौन सा, कौन सा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो यह है एयर पोल्यूशन। तो एयर पोल्यूशन मेनली जो रहता है कि जिसके चलते रेस्पिरेटरी सिस्टम को नुकसान होती है या फिर जो भी हार्म होते हैं इसी के थ्रू। फिर इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि which is at the third level in the food chain. तो इनफैक्ट देखिए ये जो क्वेश्चन आपके हैं तो ये environment से आपके रिलेटेड आपके हैं, जो कि ये सेक्शन आप लोग भी मिस मत करना। ये चीज़ हमने environment में काफ़ी अच्छे से आपका पढ़ा हुआ है, तो environment भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका रह रहा है यहाँ पे। तो देखिए जो थर्ड लेवल जो रहता है आपका फूड चेन में, तो वो होते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर। अब जैसे देखिए जो चेन आपका रहता है जिसमें प्रोड्यूसर्स आपके होते हैं तो वो आपके फर्स्ट लेवल पे होते हैं। फिर इसके बाद आपके सारे जो होते हैं तो वो कंज्यूमर्स ही होते हैं। जो प्रोड्यूसर्स होते हैं वो आपके प्लांट हो गए, उसके बाद सारे कंज्यूमर्स होते हैं। तो इसके बाद देखिए प्लांट के बाद जो आपका रहता है कंज्यूमर, तो प्राइमरी कंज्यूमर जो आपका रहेगा यहाँ पे, तो वो आपके रहेंगे जैसे कोई मान लीजिए ग्रास ऊपर हो गया जो घास वगैरह खाते हैं। इसके बाद जो सेकेंडरी कंज्यूमर आपका रहेगा तो वो जो होते हैं सारे कार्निवोरस होते हैं, यानी कि जो फ्लेश यानी कि अदर को मार के जो प्राइमरी कंज्यूमर्स को फीड करते हैं। तो जो थर्ड लेवल में आपका रहेगा सेकेंडरी कंज्यूमर। और इससे रिलेटेड फूड चेन या फूड वेब क्या होता है, इकोसिस्टम या इको, इसके अलावा और भी इकोलॉजी क्या होता है, तो ये सारा चीज़ आपको environment वाले जो वीडियो हमने बनाया उसमें आपको मिल जाएगा। और साथ में पीडीएफ में भी ये सारी चीज़ आपको मिल जाएंगे, तो आपको मिस नहीं करना है। हर एक नंबर आपका मैटर करेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा है, तो आपको सभी सब्जेक्ट को अच्छे से तैयारी करके जाना है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपको पूछा गया था कि positively charged ions are called, यानी कि जो पॉजिटिवली चार्ज आयन्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं, तो इसको देखिए कटायन बोला जाता है। फिर एक क्वेश्चन आपका इसी से रिलेटेड आपका था यहाँ पे क्लोरीन से रिलेटेड कि एलिमेंट जो कौन सा एलिमेंट है जिसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 287 होती है, तो ये देखिए क्लोरीन का ही आपका होता है। फिर देखिए एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि which among the following allotropes of carbon, यानी कि इनमें से कौन सा जो है कार्बन का ही एक एलोट्रॉप फॉर्म है उसका। तो इसमें देखिए ऑप्शन में जो भी आपका दिया होगा आप उसको मार्क कर सकते हैं। वैसे जो एलोट्रॉप्स जो होते हैं कार्बन के, तो उसमें आपका डायमंड, ग्रेफाइट और फ्लोरीन्स ये होते हैं। तो जो भी आपका रहा होगा आप लोग उसको मार्क कर किए होंगे उसके जो भी जिनका सीट में रहा होगा क्वेश्चन। और बाकी देखिए दोस्तों ये पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम ग्रुप को आप लोग ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। इनफैक्ट जितने भी शिफ्ट आपके हुए हैं अभी तक 28 दिसंबर से लेकर अभी तक जितने भी हुए हैं, तो सभी के पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में आपको मिल जाएंगे। और यही पीडीएफ से आप लोग जो है यहाँ पे लिंक सारे सब्जेक्ट का आपका दिया हुआ है, जो भी पीडीएफ हमने बनाया हुआ और साथ में जो भी लेक्चर्स हमने इसके बनाए हुए हैं यूट्यूब पे, तो आप लोग जो इस लिंक को क्लिक करके पीडीएफ को बाई कर सकते हो और लेक्चर्स को भी आप लोग देख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे सारे इंपॉर्टेंट जो भी लेक्चर्स है तो उनका हमने यहाँ पे बनाया हुआ है। फिर इसके बाद देखिए पॉलिटी से भी क्वेश्चन आज आपके पूछे गए थे, तो इसमें क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि when is Panchayati Raj Diwas celebrated, तो पंचायती राज दिवस जो होते हैं कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये देखिए 24 अप्रैल को सेलिब्रेट की जाती है।
फिर एक और क्वेश्चन देखिए पूछा गया था कि which two women had fought against the section 377। तो 377 देखिए जो सेक्शन है तो ये जैसे रिलेटेड आपका ट्रांसजेंडर कम्युनिटी से है ये, तो उसके लिए दो जो इन्होंने जो फॉट किया था तो वह है पहला है मेनका गुरुस्वामी और तीसरा है अरुंधति काटजू। फिर एक और क्वेश्चन आपका देखिए पूछा गया था कि in in which five year plan India opted for mixed economy. तो इंडिया जो है कौन से फाइव ईयर प्लान में मिक्स्ड इकोनॉमी को ऑप्ट किया था, तो इसका देखिए आपका आंसर हो जाएगा that is second five year plan में, जो कि पीरियड था इसका 1956 से लेकर 1961। तो देखिए यहाँ पे ओवरऑल हम जनरल अवेयरनेस की बात करते हैं तो इसमें देखिए जो क्वेश्चन आपके हिस्ट्री से अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे गए थे, लगभग चार से तीन से चार या किसी पाँच क्वेश्चन भी आपके पूछे गए थे किसी शिफ्ट में, तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हो गया। ज्योग्राफी के आज क्वेश्चन कुछ कम आपके पूछे गए थे, किसी में एक किसी में दो क्वेश्चन ही पूछे गए थे आपके। और बाकी जो STATIC GK है तो हर तरीके से जो है आपका ये इंपॉर्टेंट है, छः से आठ क्वेश्चन आपके पूछे गए थे इसमें। पॉलिटी की बात करते हैं जिससे किसी में एक से एक ही क्वेश्चन या फिर किसी में तीन क्वेश्चन भी पूछे गए थे आपके। इसके अलावा biology की बात करते हैं तो दो से तीन क्वेश्चन, chemistry भी आपका एक से दो क्वेश्चन, किसी में दो क्वेश्चन भी पूछे गए थे। और physics से भी आपका जो है एक क्वेश्चन या फिर दो क्वेश्चन ही इससे थे आपके। और वहीं computer से भी आपका जो है तीन से चार क्वेश्चन लगभग रह ही रहा आपका हर शिफ्ट में, जैसे कि आपका पहले भी इससे आ ही रहा है। तो ये दो सब्जेक्ट आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट रह रहा है आपका। और करंट अफेयर भी आपका आज जो है काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे। इसमें फर्स्ट शिफ्ट में यदि बात करते हैं तो आपका इसमें सात क्वेश्चन भी पूछे गए थे और वहीं सेकेंड शिफ्ट में आपका जो है दस क्वेश्चन भी इससे पूछे गए थे। तो एवरेज आपका आठ से नौ क्वेश्चन आपका इसमें से रह रहा है। इसके अलावा आपका जो है इकोनॉमिक्स से भी आपका क्वेश्चन आप पूछे जा रहे हैं, आपके आप देख रहे हैं। और साथ में environment भी आपका जो है वो भी एक वेटेज बढ़ता जा रहा है इसका। तो आपको जो है सारे सब्जेक्ट को अच्छे से तैयारी करके जाना है। हमने सारे इंपॉर्टेंट pdf का लिंक दिया हुआ है, तो आप लोग उसको जरूर पढ़ के जाना एग्जाम में, आपको काफ़ी हेल्प मिलेंगे एग्जामिनेशन के लिए। और इसमें देखिए general awareness की यदि बात करते हैं तो फोर्टी में से जिन लोगों ने भी मान लीजिए अगर जिन्होंने थर्टी फाइव थर्टी फाइव नहीं अप्रॉक्सीमेटली थर्टी फाइव प्लस अगर जिन्होंने किया हुआ तो उनके लिए अच्छा अटेम्प्ट माना जाएगा। और जो भी थर्टी ला सकते हैं तो उनके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा स्कोर। और वहीं देखिए हम बात करते हैं आपका क्वांटिटिव एप्टीट्यूड का, तो इसमें देखिए जो क्वेश्चन आपके पूछे गए थे तो इसमें मेंसुरेशन के क्वेश्चन आपके देखिए किसी शिफ्ट में एक क्वेश्चन या किसी शिफ्ट में तीन क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिए गए थे। तो ये भी आपका जो है वेटेज काफ़ी अच्छा रह रहा है इसका। कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट में भी दो से तीन क्वेश्चन, रेशियो प्रोपोर्शन से भी आपका दो से तीन क्वेश्चन और प्रॉफिट एंड लॉस और हाइट एंड डिस्टेंस आपका एक एक क्वेश्चन पूछे जा रहे थे। और वहीं ज्योमेट्री की बात करते हैं तो इसमें देखिए एक शिफ्ट में आपका एक क्वेश्चन तो दूसरे शिफ्ट में आपका दो क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा रहे थे इससे आपके। वहीं नंबर सिस्टम से क्वेश्चन आपका आज कम कर देगा, इससे एक ही क्वेश्चन आपके पूछे गए। ट्रिग्नोमेट्री से भी आपका एक सौ दो क्वेश्चन, टाइम एंड वर्क से भी आपका एक सौ दो क्वेश्चन और सिंप्लीफिकेशन से भी आपके जैसे दो तीन क्वेश्चन आपके रह ही रहे इसमें। और स्टेटिस्टिक्स से आपके क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं आपका यहाँ पे।
और वहीं देखिए टाइम स्पीड डिस्टेंस की बात करते हैं तो इससे आपके दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और वहीं देखिए जो डी आई आपका है, तो अब देखिए ये आपको पूछे जा रहे हैं क्वेश्चन आपके दो क्वेश्चन, दो से तीन क्वेश्चन आपके पूछे गए थे फर्स्ट SHIFT में। और वहीं सेकेंड SHIFT की बात करते हैं तो इसमें देखिए तीन क्वेश्चन आपका आया हुआ था, जिसमें कि आपके पांच क्वेश्चन दिए गए थे सेकेंड SHIFT में। पांच क्वेश्चन आपके थे, थ्री डी आई थे आपके उसमें, जिसमें कि आपका एक डी आई में दो दो क्वेश्चन सेट आपके थे। तो इस तरीके से आपका डी आई भी अब आपका जो है पूछा जा रहा है। और डी आई भी सिंपल आपका था, टेबुलर बेस्ड डी आई था। तो ओवरऑल देखिए मैथमेटिक्स का जो सेक्शन आपका है तो ये आपका इजी टू मॉडरेट ही रह रहा है, ज़्यादा टफ आपका नहीं रह रहा है। तो जो लोग भी थर्टी में से ट्वेंटी फाइव करके आ रहे हैं तो उनका लिए जो है बहुत ही अच्छा रहेगा। ट्वेंटी फाइव प्लस आप लोग कर सकते हैं इसमें, जो लोग भी अच्छे से तैयारी करके अगर जा रहे होंगे तो। फिर वहीं देखिए बात करते हैं हम लोग रीजनिंग की, तो रीजनिंग भी आपका ये जो है आपका सेक्शन ईजी ही रह रहा है आपका, यहाँ पे कोई ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं पूछा जा रहा है। कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चन एज it is आपका तीन से चार क्वेश्चन ही पूछे जा रहे हैं। पजल भी आपका लीनियर पजल रह रहा है, जैसे एक से दो क्वेश्चन, ब्लड रिलेशन से भी आपके दो क्वेश्चन, और स्टेटमेंट कंक्लूजन जो कि सबसे हाईलाइटेड टॉपिक है, फेवरेट टॉपिक है रेलवे का, तो इसे दो क्वेश्चन आपके फर्स्ट SHIFT में। और वहीं देखिए सेकेंड SHIFT में आपका इसे चार से पाँच क्वेश्चन लगभग पूछे गए थे, तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट रह रहा है। इसके अलावा जो एनालॉजी बेस्ड आपके रहते थे एक से दो क्वेश्चन, सिलोजिज्म से भी आपके एक से दो क्वेश्चन, और ऑड वन आउट से आपके दो क्वेश्चन, और वेन डायग्राम से आपका आज उतना नहीं पूछे गए थे। और बाकी जो और भी मिसलेनियस जो आपके रहते हैं और भी जो टॉपिक है आपके, तो उनसे इलेवन या दस से बारह क्वेश्चन आपके पूछे जा रहे थे। तो इस तरीके से रीजनिंग देखिए आपका ये सेक्शन इजी रह रहा है, इसमें भी ट्वेंटी फाइव प्लस आप लोग आराम से कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम बात करते हैं आज दोनों SHIFT का मिला जुला के, तो जिन लोगों ने भी सेवेंटी या फिर सेवेंटी फाइव प्लस करके आए हुए, प्लस करके आए होंगे तो उनका गुड अटेम्प्ट माना जाएगा। तो इस सेक्शन में जो भी रह रहे हैं सेवेंटी फाइव प्लस से ऊपर या सेवेंटी अबव रह रहे हैं, तो उनका जो है काफ़ी अच्छा रहेगा सिलेक्शन होने का फर्स्ट SHIFT, जो भी है फर्स्ट सी बी टी वन आपका चल रहा है इसमें। और साथ साथ में जो है आप लोग पीडीएफ को भी पढ़ते चलिए, वो आपको जरूर हेल्प करेंगे general awareness के सेक्शन में। तो सभी का लिंक आपका दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और इस पीडीएफ के जो लिंक हमने आपको दिया हुआ है तो वहाँ से भी आप लोग उसको कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट डे में, अगले SHIFT में, अगले डे में। और अब जो भी होगा उसका तो आपको हम प्रोवाइड करते रहेंगे इसी तरीके से आपको analysis करके, जिससे कि आपको जो है सब्जेक्ट वाइज आप लोग एनालाइज कर सके और उसको उसी तरीके से आप लोग पढ़ते चलिए। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।